नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. अगर आपका भी नाम डी लेटर से शुरू होता है तो 2022, आज हम जानेंगे कि डी अक्षर से नाम जिनका शुरू होता है उनके लिए 2022 कैसा रहेगा। तो चलिए जानते हैं आपके स्वभाव, आपकी शिक्षा, आपकी करियर, लव लाइफ और धन की स्थिति के बारे में। अगर हम ज्योतिष की बात करें तो हर नाम का कुछ न कुछ अर्थ जरूर होता है और उस व्यक्ति पर उस नाम का असर भी पूरी लाइफ पड़ता है। तो आज हम आपके साथ विस्तार से जुड़े हैं। पहले हम आपके व्यक्तित्व, आपके स्वभाव के बारे में जानते हैं। जो डी लेटर वाले होते हैं ना, बड़े ही दिल के सॉफ्ट होते हैं, एकदम से शांत, बहुत ज़्यादा इमोशनल भी होते हैं। दूसरों का दुख दर्द इनसे बिल्कुल भी सहन नहीं होता, बर्दाश्त नहीं होता, ये देख ही नहीं पाएंगे और ये सबको साथ लेकर ही चलते हैं। वैसे तो चाहे परिस्थितियां इनकी खुद की कैसी भी हो, लेकिन अगर कोई तकलीफ में है तो ये चाहते हैं कि वो भी थोड़ा सा बेहतर फील करे। लोगों के सुखों में ही इन्हें सुख मिलता है और इनकी लाइफ में प्यार, रिश्ते, ये सभी चीज़ें खास महत्व रखते हैं। इसी कारण ये रिश्ते निभाने में सबसे आगे होते हैं। लेकिन काम के प्रति हमेशा ही एकदम से पॉजिटिव सोच रहता है। छोटी-छोटी चीज़ों के लिए दूसरों पर आश्रित रहना पसंद नहीं है। और इनकी सबसे खास बात तो ये है कि किसी भी परिस्थिति में खुद को ढाल लेंगे। और प्यार की बात करें तो ये प्यार के मामले में थोड़े इमोशनल होते हैं और प्यार में जल्दी पड़ भी जाते हैं। लेकिन जब किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो उसे पूरी ईमानदारी से निभाते हैं और ये अपने साथी को दिल की गहराई से चाहने वाले होते हैं। लेकिन अगर हम इनके शिक्षा करियर की बात करें तो ये साल आपके उम्मीद से कहीं बढ़कर है, क्योंकि मध्य से लेकर यानी कि जून जुलाई से लेकर दिसंबर तक समय समय पर छोटी-छोटी ही सही पर खुशखबरी लेते ही आएगा। यानी कई सारी खुशखबरी मिलेंगे, अच्छी चीज़ें होने वाली हैं। खासकर जो विद्यार्थी हैं, पढ़ाई लिखाई पे फोकस रहेगा, आप करियर में बढ़िया करेंगे, आपका प्रदर्शन पढ़ाई में अच्छा है जो आपके माता-पिता को बहुत खुश करेगा। वैसे तो उम्मीद से ज़्यादा सफलता यहाँ भी है, बस प्रयास को सही तरीके से करना है। अब ये नहीं कि हमने कह दिया आप बहुत अच्छा करेंगे तो पढ़ाई छोड़ दिए, बिल्कुल नहीं। और आप मेहनत कीजिए तभी तो। अब अगर हम आपके करियर की बात करें तो बढ़िया है, बस अपना ख्याल रखें और दूसरों की बातों पर ध्यान मत दीजिएगा और काम पर फोकस बनाए रखें तो अच्छा है। व्यापारी हैं तो आपके लिए बिजनेस में तरक्की के योग बने हुए हैं। लव लाइफ की बात करते हैं तो ये साल आपके लिए प्रेम और बेहतर होता जाएगा। प्रेम हो सकता है आप लव मैरिज करें, प्रेम संबंध में विश्वास बनाए रखिएगा। वैवाहिक जीवन भी अच्छा है, एक दूसरे का सपोर्ट मिलेगा और हो सकता है इस समय आप बस ये समझ लें कि संतान प्राप्ति के योग भी बने हुए हैं।
धन की बात करें तो आपके लिए अनुकूल वक्त है, क्योंकि साल की शुरुआत जो है वो धन के मामलों में ज़्यादा अच्छा है। साढ़े साती भी उतरने को होगी तो धन आएगा। और इस समय आपकी जो आर्थिक स्थिति है ना, वो भी आपके लिए बढ़िया है। हालांकि इस समय कोई शुभ कार्य भी हो सकते हैं, थोड़े खर्चे के योग हैं, लेकिन धन आएगा और इनकम के स्रोत बढ़ेंगे, तो धन कमाने में भी सफल हैं और करियर के मामलों में लाभ भी होगा। तो ये आपके लिए दोनों ही जगह प्लस पॉइंट है। अब हम जानते हैं आपके लिए और विस्तार से। देखिए, जो डी लेटर है ना, अगर हम अंग्रेजी वर्णमाला की बात करें तो डी अक्षर के लिए 2022 कैसा रहेगा, आज हमारी चर्चाएं चल रही हैं। तो डी लेटर चौथे नंबर पर स्थान पर आता है और चार नंबर अंक शास्त्र में राहु का होता है और इसके साथ ही यह पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र के अंतर्गत आता है और जिनका स्वामी बृहस्पति हैं। तो डी लेटर जो है, जिनका स्वामी यहाँ पर बृहस्पति है और इसका मतलब ये हुआ कि डी लेटर वाले लोगों के लिए 2022 में राहु और बृहस्पति का भूमिका रहेगा। तो चलिए जानते हैं आपके जीवन में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो करियर और जॉब की बात करें तो आपके लिए मिला जुला हुआ वक्त है, क्योंकि शुरुआत में हो सकता है आपका तबादला कहीं हो जाए, यानी कि अपने घर से दूर जाकर, यानी विदेश जाकर काम आप करें या विदेशी ज़मीन से आपको लाभ होगा और इसमें सफलता भी मिलेगी। अब यहाँ पर नौकरी को लेकर भी आप बहुत ज़्यादा एक्टिव रहेंगे। बस कार्यस्थल पर आप जितना भी मेहनत करेंगे उसका फल आपको मिलता रहेगा। अप्रैल से सितंबर तक का जो वक्त है, थोड़ा और अपने काम पर फोकस करें, क्योंकि थोड़ा सा लगेगा जैसे आप बोर हो रहे हैं काम कर करके, तो गलतियां हो जाएगी, होगी गलतियां तो परेशानियां बढ़ेगी, इसलिए आपको गलती नहीं करना है, गलतियों से बचना होगा। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो शुरुआत बहुत अच्छा है और एक चीज़ ये भी है कि आप बहुत हद तक आपका मान प्रतिष्ठा बढ़ेगा, कार्यों में सफलता मिलेगी, प्रयास से धन आएगा और रिश्ते थोड़ा सा, हालांकि दाम्पत्य जीवन तो बढ़िया है, लेकिन फरवरी के महीने में थोड़ा सा और आपको अपने रिश्तों को बेहतर करना होगा, थोड़ा ध्यान देना चाहिए। अब आपको इस समय अगर कोई आपके जैसे पिता हैं, पिता की सलाह से कोई काम करते हैं तो वो आपको लाभ देगा। पर जो विद्यार्थी हैं उनके लिए शुरुआत के अगर समय छोड़ दें तो आप अपनी पूरी कोशिश करेंगे। और ख़ासकर अगर आप चाहते हैं कि विदेश में पढ़ाई करें, विदेशी ज़मीन पर जाके कोई काम करना चाहते हैं, तो ये साल आपको अच्छे रिजल्ट देंगे, आपको ज़रूर आपको विदेश से लाभ दिलाएगा। तो आपके लिए शुरुआत तो बढ़िया है, पर एक चीज़ है, आपकी बुद्धिमानी और आपका खुश रखने का तरीका हर कोई पसंद करेगा। आपके रिश्ते बेहतर होंगे, चाहे वो कोई भी हो, आपके ऑफिस में काम करने वाले साथ के लोग या फिर आपके कोई अपने।
धन के मामलों में छोटे मोटे अगर हम नुकसान को छोड़ दें तो इनकम बीच बीच में होते रहेंगे। जनवरी फरवरी महीने में धन को लेकर खासकर बिजनेसमैन जो हैं उनके लिए बढ़िया है, लंबी दूरी की यात्रा वगैरह के योग हैं और उनसे थोड़ा खर्च तो होगा लेकिन धन भी आएगा। कम से कम आपके पास इतना धन तो आ ही जाएगा कि आप कहीं पैसे इन्वेस्ट करेंगे और समय समय पर उसका बेनिफिट भी उठाएंगे। लेकिन स्वास्थ्य का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा, कोई खास बड़ा नहीं है, लेकिन जैसे कि आँख की समस्या से बचे, थोड़ा सा पेट की समस्या है, थोड़ा सा जॉइंट की समस्या है, जॉइंट पेन वगैरह, तो इनसे आपको बचना चाहिए। ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रखते और लापरवाही के कारण फिर आप परेशान होते हैं। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान 2022 में रखना होगा।